बोर्ड का एग्जाम आने वाला है और अगर इस समय बच्चों से पूछा जाए क्या चल रहा है तो अधिकतर बच्चे जवाब देंगे एग्जाम प्रेशर चल रहा है। ये ठीक है, एग्जाम प्रेशर चल रहा है, लेकिन हम लोग इसे एग्जाम के फेस्टिवल के रूप में भी मना सकते हैं। एग्जाम प्रेशर न कह के एग्जाम फेस्टिवल भी कह सकते हैं, लेकिन यह इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कोई त्यौहार आता है, कोई फेस्टिवल आता है, तो क्या करते हैं हम लोग? सबसे पहले घर की अच्छी तरह सफाई करते हैं, उस फेस्टिवल को मनाने के लिए कुछ चीज़ें खरीदते हैं, तब जाकर उस फेस्टिवल को अच्छी तरह मनाते हैं। उसी प्रकार अगर हमें इस एग्ज़ाम को एग्ज़ाम प्रेशर से एग्ज़ाम फेस्टिवल में बदलना है तो हमें भी कुछ करना पड़ेगा, हमें भी कुछ चीज़ों की सफाई करनी पड़ेगी। किन चीज़ों की सफाई करनी है? सबसे पहले सफाई करनी है मोबाइल का। मोबाइल बिल्कुल यूज नहीं करना है, यह आपके एग्ज़ाम के लिए एक गंदगी की तरह है, इसको बिल्कुल रिमूव कर देना है। अगर आपको मोबाइल की आवश्यकता पड़ती है किसी ज़रूरी चीज़ के लिए, कोई ज़रूरी चीज़ पढ़ना हो, तो केवल उतने समय के लिए ही मोबाइल आप अपने पास रखिए। और सबसे बड़ा ध्यान ये रखना है कि मोबाइल यूज नहीं करना है, इस पे ध्यान नहीं देना है कि मोबाइल यूज नहीं करना है, मोबाइल पास में रखना ही नहीं है। रात को सोते समय इसको बिल्कुल आप अपने पास न रखिए, ये आपका ध्यान भंग कर देगा, आपकी स्टडी में सबसे बड़ा बाधा यही उत्पन्न करेगा। तो हम लोग एग्जाम फेस्टिवल मनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे? सफाई करेंगे मोबाइल का, मतलब इसका यूज नहीं करना है। सेकंड क्या करना है, हमें एग्जाम तक डिग्री ऑफ फ्रीडम एक रखना है। डिग्री ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या हुआ है, हम एक साइंस के टीचर हैं इसलिए, और आप लोग भी साइंस के स्टूडेंट हैं, अच्छी तरह जानते होंगे डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होता है गैस पार्टिकल्स के कितने होते हैं। तो हम लोग उस पर नहीं जाएंगे उस टॉपिक पे। डिग्री ऑफ फ्रीडम का मतलब होता है कि हम लोग जितने भी काम करते हैं, जिस जिस प्रकार के काम करते हैं, उन सभी को ऐड कर दिया जाए, जितने डायरेक्शन में काम करते हैं उन सभी को बोलेंगे डिग्री ऑफ फ्रीडम। मोबाइल चलाना होता है, क्रिकेट खेलना होता है, या कोई भी गेम खेलना होता है, या घूमना होता है, दोस्तों के साथ कहीं जाना रहता है, ये सब डिग्री ऑफ फ्रीडम है। इन सभी को इस समय रिमूव करके कितना करना है, एक। तो दूसरी चीज़ की सफाई करनी है डिग्री ऑफ फ्रीडम की, इसको भी हमें केवल एक तक सीमित करना है। और यह एक चीज़ क्या है, अप्रोक्सीमेटली वन, एग्जैक्टली वन तो नहीं हो पाएगा। हमें अपना डिग्री ऑफ फ्रीडम केवल स्टडी पर लगाना है। किस पे लगाना है? स्टडी पर। इससे ज़्यादा एग्जैक्टली वन तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन अप्रोक्सीमेटली वन हो जाएगा अगर कोशिश करेंगे तो। तो पहला सफाई करना है किसका? मोबाइल का। दूसरा सफाई करना है किसका? डिग्री ऑफ फ्रीडम का। ज़्यादा हमें अपना डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं रखना है, हमें इस समय कंसंट्रेट होना है। किसके लिए? एग्जाम के लिए।
थर्ड थिंग है, बच्चे इस समय अधिकतर बहुत सारे गाइड यूज करते हैं या बहुत सारे अदर नोट्स यूज करने लगते हैं। ये पढ़ाई का बिल्कुल अच्छा तरीका नहीं है या एग्जाम का अच्छा तरीका नहीं। आप क्या कीजिए, जितना भी आप एक साल तक पढ़ें, जहाँ से भी आप नोट बनाएं, किसी का नोट रिवीजन अपने नोट से करना है, कोई नया नोट नहीं तैयार करना है। ये नहीं कि आप कोई गाइड लाए, कोई दूसरा हैंड रिटन नोट लाए और वहाँ से आप अपना नोट तैयार करना शुरू किए, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, अन्यथा आप एग्जाम को ख़राब कर देंगे। तो रिवीजन अपने नोट से करना है, कोई नया नोट तैयार नहीं करना। क्वेश्चन बाहर से भले ही देख लीजिए, लेकिन कभी भी रिवीजन ना कीजिए। अगला क्या है, ओनली फॉर्मूला। जैसे हम लोग करते हैं पढ़ाई के दौरान क्या करते हैं, फिजिक्स वगैरह में बहुत सारे डेरिवेशंस आएंगे, फॉर्मूले आएंगे, डिफिनीशंस आएंगे, तो बच्चे क्या करते हैं, एक बड़ी सी थ्योरी याद करने लगते हैं। अरे उतनी बड़ी थ्योरी हमें एग्जैक्टली याद नहीं करनी है। थ्योरी में हमें केवल किस चीज़ का ध्यान देना है, फॉर्मूला याद करना है, सेकेंड डिफिनीशन याद करना है, बाकी कोई भी चीज़ उसमें याद करने लायक नहीं होती है। बच्चे अगर किसी चीज़ को, अगर हमें लेंस के फॉर्मूले का डेरिवेशन करना है तो उसमें एज्यूम करने लगते हैं, एज्यूम फोकल लेंथ इतना है, रेडियस इतना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इतना है, इमेज डिस्टेंस इतना, ये याद करने लगते हैं। ये सब हमें याद नहीं करना है, ये अपने मन से आप लोग लिख सकते हैं, वो रीडिंग करते करते लिखने का हैबिट हो जाएगा। लेकिन फॉर्मूला एकदम अच्छी तरह याद होना चाहिए, डिफिनीशंस अगर आ रही हैं तो उन्हें अच्छी तरह आप याद करेंगे। तो अगर फॉर्मूले और डिफिनीशन याद करना पड़े तो बहुत ज़्यादा आपको याद नहीं करना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ जो है, डेरिवेशन का प्रोसेस याद रखेंगे। और यदि आपको डेरिवेशंस नहीं आ रहे हैं तो कम से कम आप उस टॉपिक से रिलेटेड जो फॉर्मूले रहेंगे और डिफिनीशंस उन्हें अच्छी तरह तैयार करेंगे। कोई ऐसा चीज़ नहीं कि पूरा का पूरा नोट ही तैयार करने लगे, ऐसा नहीं है, बस उसे रीड करना है, लेकिन उसमें जो फिगर्स रहेंगे उन्हें याद रखना है, फॉर्मूले याद रखने हैं और डेरिवेशंस याद रखने हैं। सेकेंड थिंग जो है रिमाइंड, जो भी चीज़ आप याद करें उसे याद करने के बाद आप खुद से देखें कि उसे अपने दिमाग में कैप्चर किए हैं कि नहीं। कोई भी चीज़ याद कर लीजिए एक टॉपिक, उससे रिलेटेड फॉर्मूले, डिफिनीशंस, और उसके बाद एक बार देख लीजिए रिमाइंड करके कि आपके दिमाग में आ रहा है कि नहीं। अगर नहीं आ रहा है तो एक बार और रिपीट कीजिए, और अगर ऐसा बार बार नहीं हो रहा है तो दो तीन दिन में होने लगे। अगर ऐसा आपको दिमाग में नहीं आ रहा है तो दो तीन दिन बाद आने लगेगा श्योरली। अब क्या करना है, नियमित पाँच मिनट एक्सरसाइज जरूर करें। एक इसलिए ताकि आपको स्ट्रेस ना हो। स्ट्रेस मुक्त रहने के लिए आपको नियमित क्या करना पड़ेगा, पाँच मिनट एक्सरसाइज करना होगा। अधिकतर बच्चों की शिकायत क्या रहती है, सर चीज़ें भूल जाती हैं, ये भूलनी बहुत बड़ी समस्या नहीं है, सबको भूलता है। ये याद रखिए कि आपके साथ नहीं हो रहा है कि आप भूल जा रहे हैं, सबको भूलता है। लेकिन क्या चीज़ याद, चीज़ें भूलने से परेशान ना हो, पर दो से तीन दिन याद रहना चाहिए। चीज़ें ये नहीं कि आज याद किए और सोच रहे हैं पंद्रह दिन हमेशा याद रहे, ऐसा पॉसिबल नहीं है, किसी के साथ नहीं है होगा ऐसा। वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा, उसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते हैं। हर अगर हम लोग नॉर्मल हैं तो हम लोगों के लिए क्या, हम लोगों के लिए दो से तीन दिन की चीज़ें याद रह रही हैं सामान्यतः पढ़ा हुआ तो ठीक है, क्योंकि एग्जाम के लिए हमें दो से तीन दिन का ही याद रखना रहता है रिवीजन के दौरान। तो भूलने से परेशान ना हो, आप बढ़िया से तैयार कीजिए। जिस समय तैयार कर रहे हैं उसके एक दो दिन तक याद रहना चाहिए, अगर नहीं याद रहा है तो याद होते होने लगेगा धीरे धीरे। आप नियमित रूप से पढ़ाई कीजिए। और क्या करना, एक घंटा पढ़ने के बाद पाँच मिनट रेस्ट लें। अगर आप लगातार कई कई घंटे तक पढ़ते हैं तो याद रखिए आपका कंसंट्रेशन नहीं अच्छा है, या आप केवल दिखावटी पढ़ाई करने लगेंगे। आपको लगेगा नहीं, आपको लगेगा कि हम पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन वो दिखावटी पढ़ाई। क्यों? क्योंकि सामान्यतः एक घंटे से ज़्यादा कंसंट्रेट रहना पॉसिबल नहीं है। तो एक घंटा पढ़ने के बाद आप पाँच मिनट रेस्ट कर सकते हैं। रेस्ट करने में बच्चे अधिकतर क्या गलती करेंगे, मोबाइल यूज करने लगेंगे। पहले ही कह चुका है, ये आपके एग्जाम में एक गंदगी की तरह इसे हटा दीजिए, मोबाइल यूज नहीं करना है। अगला जो है, मान लीजिए अगर आप साल भर या बहुत बच्चे हैं जो साल भर से क्या कभी पढ़ाई नहीं किए रहते हैं अच्छी तरह, तो उनका कंसंट्रेशन उतना अच्छा नहीं रहता है। इसके लिए आपके पास एक ही उपाय है, आप टाइम को ब्रेक करें। कंसंट्रेशन ठीक करने और एक्टिव स्टडी करने के लिए टाइम ब्रेक करें। ब्रेक करने का मतलब हुआ कि आप जिस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, मान लीजिए हमें इलेक्ट्रिक कंडक्शन पढ़ना है या कूलम्ब्स लॉ पढ़ना है, तो टाइम देख लीजिए और देखिए कि जिस समय आप उसका स्टडी कर रहे हैं, उसको प्रिपेयर कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, उस समय ये मत देखिए कि कितना टाइम लगा। जब आप एकदम अच्छी तरह प्रिपेयर हो जाएं तब आप देखिए कि कितना टाइम आप ले रहे हैं उसे प्रिपेयर करने में। और एक कोशिश कीजिए, आपकी कोशिश होनी चाहिए कि मैं जल्दी से जल्दी इसको तैयार कर लूँगा। अगर इतनी चीज़ें आप करते हैं तो मैं श्योरली कह रहा हूं आपका एग्जाम प्रेशर एक एग्जाम फेस्टिवल में बदल जाएगा। अगर इतनी चीज़ें आप करते हैं तो श्योरली आपका एग्जाम प्रेशर एक एग्जाम फेस्टिवल में बदल जाएगा। लेकिन इतनी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। मेरी तरफ से एग्जाम देने वाले सभी बच्चों को गुड लक।